Hi, this is Yukti and you are watching Binge Cravings. और आज की हमारी recipe है ABC juice. ABC यानी कि Apple, बीटरूट और कैरेट। जब हम इन तीनों चीज़ों के juice के बारे में बात करते हैं तो ये तीनों चीज़ें उतनी टेस्टी साउंड नहीं होती, लेकिन आज की recipe में मैंने थोड़ा सा ट्विस्ट किया है जिसकी वजह से ये जो abc juice है ये बहुत ज़्यादा टेस्टी हो गया है और साथ ही इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू और ज़्यादा बढ़ गई है। इस juice को बनाते वक्त ना तो मैंने इसमें कोई भी एक्स्ट्रा शुगर यूज़ करी है और ना ही सॉल्ट ऐड किया है, लेकिन अगर आप चाहें तो इसमें सॉल्ट ऐड कर सकते हैं, लेकिन इसमें शुगर ऐड करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कोरोना की वजह से आजकल हर व्यक्ति अपनी immunity को लेकर थोड़ा कॉन्शियस है, तो ये जो juice है वो ना केवल आपकी immunity को बूस्ट करेगा बल्कि आपकी स्किन, आपके हेयर को भी हेल्दी रखेगा। स्किन, हेयर और immunity के साथ साथ ये आपको वेट मैनेजमेंट में भी हेल्प करेगा। यानी अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं या फिर वेट मैनेजमेंट को लेके कॉन्शियस रहते हैं तो भी ये जो juice है वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। साथ ही इस juice को जो लोग हार्ट पेशेंट हैं वो और जिन लोगों को डायबिटीज़ है वो भी ले सकते हैं। So without any further delay शुरू करते हैं हम आज की recipe. लेकिन आज के वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा channel subscribe नहीं किया है या फिर आप मेरे channel के लिए नए हैं तो प्लीज़ इसे subscribe करें और बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि आपको मिलती रहे लेटेस्ट अपडेट्स। और अगर आपको ये recipe इंटरेस्टिंग लग रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक अभी से कर दें।
ABC miracle juice बनाने के लिए हमें चाहिए बीटरूट। बीटरूट को मैंने धो के छील लिया था और फिर काट लिया था। साथ ही हमें चाहिए गाजर। गाजर को भी मैंने छील के काट लिया है। साथ ही हमें चाहिए एप्पल्स। Apple को मैंने छीला नहीं है, उसको मैं छिलके के साथ ही यूज़ करूँगी। इन तीनों ही चीज़ों को मैंने रफली चॉप कर लिया है, ज़्यादा फाइन चॉपिंग की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बाद में हमें इन्हें पीसना है। इनके अलावा हमें चाहिए कीनू। इन तीनों चीज़ों को हम पीस के रख सकते हैं, लेकिन कीनू का juice हमें फ्रेश ही निकालना है। और इन चीज़ों के अलावा मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ kiwi. kiwi को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। सबसे पहले मैं कीनू का juice निकालूंगी। आप चाहें तो इलेक्ट्रिक जूसर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर हैंड जूसर का ही यूज़ कर रही हूँ। ये जूसर मुझे एक्चुअली बहुत पसंद है क्योंकि जब हम इससे juice निकालते हैं तो इसमें juice के साथ-साथ इसका पल्प भी आता है। और जैसे कि आप देख सकते हैं इस juice को भी मैंने स्ट्रेन नहीं किया है। और अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि इसमें किस तरह से इसके पल्प आ जाता है। ये देखिए। और जो कीनू का ये पल्प होता है वो बहुत ही टेस्टी लगता है, इसलिए हम इसके juice को स्ट्रेन नहीं करेंगे। तो juice और kiwi को मैं रखती हूँ एक तरफ और अब मैं Apple, बीटरूट और कैरेट को एक साथ ब्लेंड कर लूँगी। इन तीनों चीज़ों का हमें एक फ़ाइन पेस्ट बनाना है।
अगर ब्लेंडर चलने में दिक्कत हो रही हो तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ इसमें हमें पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। इन तीनों चीज़ों को बहुत अच्छे से पीसना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बाद में हमें इन्हें स्ट्रेन नहीं करना है, यानी हमें इनको फाइबर के साथ ही कंज्यूम करना है। तो ये देखिए, इसका जो फाइन पेस्ट है वो बनके तैयार है। अगर आप चाहें तो इस पेस्ट को थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बना के इसे फ्रिज में एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं। लेकिन कोशिश कीजिए कि जितनी क्वांटिटी आप स्टोर कर रहे हैं आप उसे दो दिन में कंज्यूम कर लें। ज़रूरत से ज़्यादा दिन तक इसे फ्रिज में स्टोर ना करें क्योंकि इस तरह की चीज़ें जब हम लंबे समय तक स्टोर करते हैं तो जो उनकी न्यूट्रिशन वैल्यू होती है वो कम हो जाती है। इसलिए बेस्ट यही है कि आप इसे फ्रेश पीसें या फिर ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन तक इसे स्टोर करके आप कंज्यूम कर सकते हैं। तो मैंने थोड़ा सा जो पेस्ट है वो एक जार में स्टोर कर लिया है, इसे मैं फ्रिज में रख दूंगी और बाकी का जो मिक्सचर मेरा बचा हुआ है उससे मैं अभी ABC juice तैयार करूंगी। और अब इस पेस्ट को मैं डाल रही हूँ कीनू के juice के अंदर। मैं दोनों चीज़ों की क्वांटिटी का रेशियो 50-50 रखती हूँ, यानी आधा मैं कीनू का रस रखती हूँ और जबकि आधा इस पेस्ट को रखती हूँ। लेकिन आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इन दोनों की क्वांटिटी थोड़ी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। लेकिन जो 50-50 का जो इसका रेशियो है वो एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी देता है, ना तो ये बहुत ज़्यादा थिक होता है और ना ही बहुत ज़्यादा रनी और पतला सा हो जाता है। तो अब इस juice को मैं डाल रही हूँ ग्लासेस के अंदर। ग्लासेस में मैंने पहले से kiwi डाल के रखी हुई है और इसके ऊपर से मैं डालूंगी juice. जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसका जो कलर है वो कितना अमेजिंग लग रहा है। ये juice एंटीऑक्सीडेंट से लोडेड है और साथ ही जिन लोगों का हीमोग्लोबिन कम रहता है उन लोगों को ये juice तो ज़रूर ही कंज्यूम करना चाहिए। आप ABC juice के बेनिफिट्स को गूगल करके देखिए, I am sure आप इस juice को डेली लेना पसंद करेंगे। और यहाँ जो मैंने इसमें कीनू का रस और kiwi डाली है उसकी वजह से इस juice में विटामिन सी की मात्रा और अधिक बढ़ गई है। तो कुल मिला के ये juice माइक्रोन्यूट्रिएंट्स और मैक्रोन्यूट्रिएंट्स से लोडेड है। आज की इस recipe को ज़रूर try करें और कोशिश करें कि पूरी सर्दी जब तक इन चीज़ों का सीज़न है आप इस juice को ज़रूर कंज्यूम करें।
अगर आपको आज की recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे like करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, because sharing is caring.